नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में दोस्तों आप जिस कमपनी में जॉब करते थे महाँ से अगर आप रिजाइन कर चुके हैं लेकिन वापस से आप उसी कमपनी में जॉब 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 करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक बात का ध्यान रखना होगा वरना आपको PF अकाउड में नुक्सान हो सकता है तो रिजाइन करने के बाद वापस से उसी कमपनी में जॉब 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 करने पर कौन सी बात का ध्यान रखना है और लापरवाई करने पर पीएफ अकाउंड में क्या नुक्सान हो सकता है आज की इस वीडियो में मैं आपको ये सारी बातें बताऊंगा तो चली शुरू करते हैं आज का वीडियो और वीडियो शुरू करने से पहले आप सुब इसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजे लाइक और चैनल को भी कर दीजे सब्सक्राइब क्योंकि इस पीएफ उस जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलते रहाएगी दोस्तों वीडियो में आगे बड़े इससे पहले मैं आपको इस सवाल का जवाब देता हूँ कि जॉब से रिजाइन करने के बाद आप वापस से वही जॉब जॉइन कर सकते हैं इसमें कोई परिशानी नहीं है लेकिन जॉब जॉइन करने पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको एक बात का ध्यान रखना है और वो बात कुछ इस तरह है जिसे आप बहुत ही ध्यान से सुनेगा कि जब आप वापस से उसी कंपणी में जॉब जोइन करेंगे तब आप अपने इंप्लियर को ये जरूर कहें कि वो आपको एक नया pf account generate करें ना कि पुराने वाले pf account में पैसा जमा करें यानी की resign देने से पहले जब आप job कर रहे थे तब आपको एक pf account होगा और उस pf account में हर महीने पैसा भी जमा हो रहा होगा लेकिन अब आप रिजाइन कर चुके हैं तो उस PF account में अब आप data of exit को update कर सकते हैं और data of exit को update करने के बाद उस PF account का पूरा पैसा निकाल सकते हैं इसलिए जब आप वापस से उसी company में job join करेंगे तब आप अपने employer को जरूर कहें कि इस बार वो आपका एक नया PF account generate करें और उसी PF account में पैसा जमा करें पुराने वाले PF account में पैसा जमा ना करें लेकिन अगर आपका employer आपका एक नया PF account generate नहीं करता है और पुराने वाले PF account में ही पैसा जमा करता है तो इससे आपको क्या नुक्सान होगा ये जानिये तो होगा ये कि जॉब ठोड़ने के बाद जिस PF अकाउंट का पूरा पैसा आप निकाल सकते थे उस PF अकाउंट का पैसा आप नहीं निकाल पाएंगे और आपको काफी परेशानी आएगी इसके लिए आपको काफी परेशान होना पड़ सकता है और PF ओफिस और Employer के ओफिस के चकर भी लगाने पड़ सकते हैं और ऐसा होता है ऐसा मैंने काफी PF मेंबर्स को परेशान होते वे देखा है तो एसी किसी भी परेशानी से बचने का सिर्फ एक ही तरीका है और वो यह है कि रिजाइल करने के बाद अगर आप वापस से उसी कंपाइने में जॉब जोल करना चाहते हैं तो आप अपने employer को बोलकर अपने एक नया PF account generate करवाएं और उसी नया PF account में पैसा जमा करवाएं इस तरह से आप भविष्टे में आने वाली परेशानियों से बस सकते हैं बाकि आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही उम्मित करता हूं दोस्ता इसके इस वीडियो के जरिये बताएंगी knowledge आपको पसंदाए होगी और यह वीडियो भी आपको पसंदाए होगा वीडियो अगर आपको पसंदाए हो तो लैक जरूर करें चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि इप ये फोस जोड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलते रहेगी